सो गाइज, एक बहुत ही कमाल का एपिसोड है। इसके अंदर मैं बात करूँगा Garuda Linux के बारे में। और ये Linux Operating System इतना एडवांस और पावरफुल है, इंडियन मेड ऑपरेटिंग सिस्टम है और Linux का डिस्ट्रीब्यूशन है, arch linux डिस्ट्रीब्यूशन है। और इसमें कंप्लीट आप देख सकते हो क्या-क्या कंसोल है, कैसे है, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे फंक्शन करना है। आप लोगों का डिमांड आया था जिसके अकॉर्डिंग मैं ये कंप्लीट सीरीज़ बना रहा हूँ। और इसमें कंप्लीट आप garuda kali linux को या Garuda Linux को आप यूज़ कर पाओगे। मैं इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टूल्स यूज़ करना बताऊंगा, इसका क्यों आप लोगों को यूज़ करना चाहिए और क्या इसका बेनिफिट आपको मिलेगा, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो Linux मशीन मेरा ऑन हो रहा है, जहां पर आप देख सकते हो इस तरीके से कुछ कंसोल मिलेगा, इसके असिस्टेंट के बारे में, इसके सेटिंग के बारे में, इसके गेमिंग कंसोल को अगर आप देखते हो यहाँ पे तो आपको एक एडवांस लेवल पे गेमिंग कंसोल मिलेगा, जिसके थ्रू आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके के अगर गेमिंग करना चाहते हैं Linux Operating System के साथ तो कर सकते हैं। पूरा का पूरा ऑप्टिमाइज्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है और डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टास्क को करने के लिए पूरा का पूरा ऑप्टिमाइज़ किया गया है। अभी आपके सामने जो गेमिंग का एप्लीकेशन या जो भी असिस्टेंट मैंने ओपन किया हुआ है, इसके अंदर आपको पूरा गेमिंग कंसोल मिल जाता है, जिसके थ्रू आप गेम को मैनेज कर सकते हो और हाई एंड के गेम को ओपन कर सकते हो। इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट तरीके के गेम आपको मिल जाते हैं, उसके प्लगइन्स मिल जाते हैं, जिसके थ्रू आप सारे गेम्स को बाय डिफ़ॉल्ट रन कर सकते हो इन सारे एडिटर का यूज़ करके। तो आपको ये मैं बता दूं, ये बहुत सारे एमुलेटर हैं जो गेम को रन कराने में आपको हेल्प करते हैं। अगर आप गेमिंग करते हैं तो ये सब चीज़ें आप लोगों को पता होगा। इसके अलावा इसमें और भी डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टास्क आप रन कर सकते हो। मैं इसको अभी क्लोज़ करता हूँ जैसे ही यहाँ पे, तो मैं इसको बता दूँ कैसे इसको डाउनलोड करना है, कैसे इसको इंस्टॉल करना है और सारी चीज़ें। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हो नेटवर्क असिस्टेंट मिल जाता है, बूट ऑप्शन मिल जाता है, असिस्टेंस की बात करी जाए, है ना, डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टास्क मिल जाता है। ऐड और रिमूव सॉफ्टवेयर में आप इजीली इसके अंदर सॉफ्टवेयर ग्राफिकल बेस, बेस पे इंस्टॉल और डाउनलोड कर पाएंगे और उसको अनइंस्टॉल कर पाएंगे। यहाँ पर भी कंसोल ओपन होता है, मैं आपको दिखा देता हूँ, जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके के ऑपरेटिंग सिस्टम देखो यहाँ पे, सॉरी एप्लीकेशंस इंस्टॉल कर पाओगे, चाहे वो प्रोग्रामिंग के लिए हो, चाहे वीडियो एडिटिंग के लिए हो, कोडिंग के लिए हो, ब्राउजिंग के लिए हो, है ना, किसी भी तरीके का टास्क है। तो गाइस बात होती है कैसे हमें इसके अंदर चीज़ों को मैनेज करना है और कैसे इसके टास्क को आप डन करोगे। तो चलो इसका एक क्विक ओवरव्यू करते हैं, कैसे इसको डाउनलोड करना है, कैसे इसको इंस्टॉल करना है। तो आपको आ जाना अपने ब्राउज़र पर। इस ब्राउज़र में आपको गूगल के अंदर टाइप करना है गूगल डॉट कॉम। मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ गूगल डॉट कॉम और इसके अंदर आपको सिंपल लिख देना है garuda Linux. Okay, enter कर देंगे। सबसे पहला जो ऑप्शन है इसको यूज़ करेंगे और इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट तरीके के, यहाँ पे देखो सबसे एक बेस्ट ऑप्शन है कि इंडियन मेड और यहाँ पे श्री लिखा हुआ है। गरुड़ एक पंक्षी है जिसके बारे में आप सभी लोगों को पता ही होगा और इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ से आप डाउनलोड ऑप्शन पे आ जाएंगे। डाउनलोड ऑप्शन में आपको कम से कम four G B RAM, thirty G B operating system minimum sorry space होना चाहिए आपके हार्ड डिस्क में, और यहाँ पे एट जी बी रैम रहेगा तो आप प्रॉपर तरीके से इस पर काम कर पाएंगे। फोर जी बी रैम पर भी चलेगा। अभी मैं दो जी बी रैम पर आपको ऑपरेट करके दिखाया था पूरा का पूरा कैसे काम करता है। इसके अलावा इसको डाउनलोड करने के लिए देखो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके के एप्लीकेशन आपको मिल जाएंगे, लाइक garuda K D K D and इसके अंदर देखो ये लुक मिल जाता है, ये किस चीज़ के लिए बना हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हो। डिफरेंट डिफरेंट तरीके की शेल मिल जाती है, मैंने इसी को डाउनलोड किया हुआ है। इसके अलावा डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन है, आप टोरेंट के थ्रू डायरेक्ट डाउनलोड जैसे भी आप करना चाहें कर सकते हैं। इसके अलावा एक आपको मल्टीमीडिया अगर आप बेसिस पे काम करना चाहते हो तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम आपको दिया हुआ है। इसका डिफरेंट डिफरेंट वर्जन यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, आप देख सकते हो। आप कोई भी वर्जन इसमें से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो। तो फिलहाल मेरा डाउनलोड हो चुका है। इसको इंस्टॉल करने के लिए वीएमवेयर प्लेयर आप डाउनलोड कर लेंगे या वर्चुअल बॉक्स डाउनलोड कर लेंगे, जो भी आपका है उसके थ्रू आप इसको यूज़ कर सकते हैं। वीएमवेयर प्लेयर ओपन होने के बाद यहाँ पे क्रिएट न्यू वर्चुअल मशीन आप करोगे, उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे कस्टम सेलेक्ट करके नेक्स्ट करोगे, नेक्स्ट करोगे और आप यहाँ पे I will install the operating system later. इसको इंस्टॉल करने के लिए आप Linux वर्जन यूज़ करोगे और डेबियन या arch linux यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको वो है। उसके बाद आपको जैसे ही यहाँ पे डेबियन 64 बिट का डाउन सेलेक्ट कर लोगे, उसके बाद नेक्स्ट करोगे, यहाँ पे आप लिख दोगे जो भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम है, garuda न्यू, और यहाँ से जो जहाँ कहीं भी आप इसका डेटा रखना चाहते हो, ऑपरेटिंग सिस्टम को रखना चाहते हो, वहाँ पे रख सकते हो। मैं यहाँ पे वर्चुअल मशीन के अंदर जी टू रख देता हूँ और इसको ओपन कर लेता हूँ। जी टू के अंदर मैं पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने वाला हूँ। बैकवर्ड स्लैश लगाकर नेक्स्ट कर देता हूँ। यहाँ पे दो कोर का ऑपरेटिंग सिस्टम और यहाँ पे फोर लॉजिकल कोर ले लेता हूँ। दो G B by default RAM यहाँ पे सेलेक्ट करा, रिकमेंडेड मैं वही दे देता हूँ, नेक्स्ट कर देता हूँ। नेट की सर्विस लेने के साथ आप देख सकते हो फटाफट इसको इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉलेशन के लिए यहाँ पे ट्वेंटी जी बी आपका कम से कम फ्री स्पेस होना चाहिए और यहाँ से आप फिनिश कर देंगे। फिनिश करने के बाद आपको एक सेटिंग मिलेगी, सेटिंग में आपको आ जाना है एडिट वर्चुअल मशीन की सेटिंग में और यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है, जैसा कि मैं यहाँ पे बता दूं सी डी डी वी डी, और यहाँ से use I S O file browse कर लेना। जहाँ कहीं भी आपने ऑपरेटिंग सिस्टम डाउनलोड करके रखा है उसको आप सेलेक्ट करोगे। फिलहाल मैं यहाँ पे I S O के अंदर ये देखिए garuda रखा हुआ है। ये सिर्फ और सिर्फ दो जी बी का ऑपरेटिंग सिस्टम है, two R two, two and half G B, मतलब दो या ढाई जी बी का ऑपरेटिंग सिस्टम है, जहाँ से आप इसको सेलेक्ट करके ओके कर लेंगे और इस मशीन को इंस्टॉलेशन पे लगा देंगे। इंस्टॉलेशन के लिए बाय डिफ़ॉल्ट ये हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करता है, वहाँ पे आपको केयरफुल रहना है क्योंकि अगर आप इंग्लिश में कमांड और सारी चीज़ें यूज़ करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको जो स्टेप मैं बताऊंगा वो फॉलो करना होगा। गाइस वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएंगे और वीडियोस को लाइक कर देंगे। आपका लाइक शेयर सपोर्ट मेरे को मोटिवेट करता है। तो यहाँ पे देखो कुछ इस तरीके से ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे देखो लैंग्वेज यूएस दिया हुआ है, आप यही सेलेक्ट करके रहने दो या तो फिर आप आगे कंटिन्यू इंस्टॉलेशन में हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है बूट और ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे जो बूट ऑप्शन है इसी पे मैं ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद ये लाइव ऑपरेटिंग सिस्टम है, Linux का जितना भी ऑपरेटिंग सिस्टम आता है लाइव आप रन कर सकते हो और रेड हैट एंटरप्राइज के अलावा सारे ऑपरेटिंग सिस्टम लाइव रन होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ कैसे ये वर्क करता है। तो फिलहाल अभी ऑपरेटिंग सिस्टम टर्न ऑन हो रहा है और लाइव बूट हो रहा है। इसके बाद हम आपसे देखते हैं कि इसके अंदर कैसे इंस्टॉलेशन प्रोसेस यूज़ करना है। सो गाइस ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर बूट हो रहा है, इसके आगे क्या ऑप्शन आता है देखते हैं। सो गाइस जैसे ही बूट होगा आपके सामने इस तरीके की स्क्रीन आएगी। यहाँ पे आपको वरीड नहीं होना है। यहाँ पे आपको देखो डिफरेंट डिफरेंट तरीके के फीचर के बारे में यहाँ पे डायरेक्टली आपको मिल जाता है, जो कि अभी मैंने स्टार्टिंग में दिखाया। यहाँ पे इंटरनेट कनेक्ट भी हो जाएगा अगर आपका इंटरनेट चल रहा है तो। और इसके अलावा आपका यहाँ पर देखना होगा कि इंस्टॉलेशन के लिए ऑप्शन फॉलो करना है। गाइस बिना इंस्टॉल किए भी आप इसको पूरी तरीके से यूज़ कर सकते हो, फुल्ली फंक्शनल है और बहुत आसानी से यहाँ पे टर्मिनल वगैरह भी देखो मैं यूज़ करके दिखा दे रहा हूँ। डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टर्मिनल मिल जाते हैं और बहुत ही अट्रैक्टिव लुक यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ये है कि अगर आप इसको मिनिमम फोर जी बी से कम रैम दे रहे हो ना तो ये थोड़ा सा लैग करता है, क्योंकि नॉर्मल ऑपरेटिंग सिस्टम जो होते हैं वो बहुत आसानी से तुरंत क्विकली ओपन हो जाते हैं। बट यहाँ पे हमें इसको रैम थोड़ा सा ज़्यादा देना होता है, क्योंकि रिकमेंडेड में इसने एट जी बी बोला है प्रॉपर काम करने के लिए। बट अगर आप फोर जी बी देते हो तो बहुत आसानी से आप इसके अंदर सारा का सारा टास्क परफॉर्म कर पाओगे। यहाँ पे देखो ये फिश कंसोल दिया हुआ है जिसके थ्रू आप पूरा टास्क मैनेज कर पाओगे। देख रहे हो कितना अच्छा ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे कंसोल प्रोवाइड कर रहा है और इसके थ्रू आप जो भी कमांड्स वगैरह मैनेज करना कर सकते हो। Guys total commands operating system यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा, ग्राफिकली कितना इसको यूज़ किया जाता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे हर चीज़ को ये लोड करके आपको डिटेल दे देता है। उसके बाद यहाँ पे आपको कमांड या टर्मिनल की डिटेल भी प्रोवाइड कर देता है। थोड़ा सा आप वेट करेंगे तो यहाँ पे आप देखो सिंपल जो भी आप लोगों को बेसिक कमांड्स वगैरह पता है Linux पे वो यूज़ कर सकते हो और ये हर चीज़ को यहाँ पे आपको बता देगा। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हो डिफरेंट टर्मिनल यहाँ पे एक और मिल जाता है, इसको भी ओपन कर सकते हो और टास्क परफॉर्म कर सकते हो। तो फिलहाल मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और यहाँ से इंस्टॉलेशन ऑप्शन यूज़ करता हूँ। ओके तो गाइज यहाँ पर आपको देखो इंस्टॉल Garuda Linux दिया हुआ है, इसको आपको क्लिक कर देना है। इतना कमाल का ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, इसको एक बार आप यूज़ करके ज़रूर देखना। और ये ओपन सोर्स इन्वायरमेंट है, कोई भी यहाँ पे पैसे चार्ज वगैरह नहीं किया जा रहा है। हर जगह आपको गरुड़ पक्षी का आपको शाइन देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव लुक प्रोवाइड करता है। एक्चुअली इंडियन मेड है तो काफ़ी ज़्यादा एक हैप्पी नेस का वो लगता है कि यार चलो ठीक है, अपने वहाँ भी ये सारी चीज़ें हो रही हैं और एक बढ़िया सा रिस्पांस यहाँ पे देखने को मिल जाता है और एक पावरफुल ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे देखो आपको जो दूसरा टर्मिनल मैंने ओपन करके दिखाया था वो कुछ इस तरीके से कंसोल में है। तो यहाँ पे दो टर्मिनल डिफ़ॉल्ट सेट मिल जाते हैं। तो इन दोनों टर्मिनल पे आप कमांड सेम एग्जीक्यूट करोगे, जो भी Linux की कमांड होती है वो सब कुछ यहाँ पे चलेगा, क्योंकि Linux पे मैंने ऑलरेडी कम से कम हंड्रेड प्लस वीडियोज़ आप लोगों को दे रखा है। अगर आप रेगुलर व्यूअर हैं, मेरे चैनल को SUBSCRIBE किए हैं, बेल आइकन दबाएँ तो हर नोटिफिकेशन आपको मिलता होगा और जितने भी अपडेट मैं आपको यहाँ पे देता हूँ वो सब मिलता है। तो यार नोटिफिकेशन या बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, ऑल नोटिफिकेशन एक्सेप्ट कर लें, क्योंकि जितना ज़्यादा tutorial आपको यहाँ पे मैं प्रोवाइड कर देता हूँ, नो न, नहीं आ, सोच सकते कि कहीं पे मिल सकता है। डेफिनेटली मैं बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरीके की टेक्नोलॉजीज़ यहाँ पे लेकर आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूँ। तो चलो फिलहाल इंस्टॉलेशन ऑप्शन आ जाए, बाकी ये टर्मिनल्स वगैरह तो कंप्लीट यूज़ करना मैं आपको आगे बताऊँगा ही बताऊँगा। थोड़ा सा टाइम देते हैं यहाँ पे। सो गाइज यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंस्टॉलेशन आ जाएगा। अमेरिकन इंग्लिश लैंग्वेज यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे नेक्स्ट कर लेना है। गाइज ये बहुत ध्यान से समझना इंस्टॉलेशन में क्या स्टेप हमें फॉलो करना होता है। यहाँ पे आपको अपना लोकेशन सेलेक्ट कर लेना है, तो एशिया कोलकाता में यहाँ पे इंडियन मैप पर क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा एंड then आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आप देखो यहाँ पे डिफरेंट डिफ़ॉल्ट जो दिया हुआ है वो हिंदी कीबोर्ड दिया हुआ है, इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे और इंग्लिश में इसको सेलेक्ट कर देंगे। लाइक अगर आप यहाँ से आ जाते हो जस्ट थोड़ा सा इंग्लिश के उसमें, तो अभी जस्ट मैं ऊपर आ रहा हूँ ऊपर, तो यहाँ पे देखो इंग्लिश यूएस और ये सब दिया हुआ है, तो इंग्लिश यूएस सेलेक्ट करके डिफ़ॉल्ट कर देंगे तो यहाँ पे आपको बाय डिफ़ॉल्ट जो कीबोर्ड आप हमेशा यूज़ करते हैं वो आपको मिल जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। यहाँ पे पूछ रहा है कि बायो मतलब जो भी आपका डिस्क है वो क्या सेलेक्ट करना है, तो इरेज डिस्क कर लेना है और स्वैप के लिए यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, स्वैप विथ हाइपरनेट, ओके। और ये सेलेक्ट कर लेने के बाद आपका जो भी पार्टीशन होगा, बीस जीबी का जो मैंने डिस्क लिया था वो पूरी तरीके से क्लीन होगा। नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ पे आपको एक यूज़र नेम देना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे एक लोकल यूज़र दे देता हूँ। इसका एक पासवर्ड यहाँ पे आपको देना है गाइस। पासवर्ड के लिए आप कोई भी पासवर्ड, कॉम्प्लेक्स पासवर्ड या नॉर्मल पासवर्ड दे सकते हैं। रूट का पासवर्ड यहाँ पे आप लोगों ने दे देना है। रूट का पासवर्ड अगर प्रॉपर तरीके से दे देंगे तो यहाँ पे वेरीफाइड आ जाएगा और आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे ये पूछेगा कि ये सब डिटेल है कि आप इसके साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं, तो इंस्टॉल ऑप्शन पे आप लगा देंगे, इंस्टॉलेशन आपका स्टार्ट हो जाएगा। बाकी यहाँ पे कुछ नहीं करना होता, इंस्टॉलेशन थोड़ा सा टाइम लेगा। उसके बाद आपका रिबूट का ऑप्शन आएगा, रिबूट करके स्टार्ट कर देंगे। रिबूट करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से टोटल इन्वायरमेंट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। मैं इसको ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और मेरा Linux यहाँ पे देखो ऑलरेडी इस तरीके से इंस्टॉल होकर मिल गया है। उसके बाद यहाँ पे अगर शटडाउन का कंसोल देखोगे तो यहाँ पे शटडाउन का कंसोल दिया हुआ है, यहाँ पे टाइम डेट का डिटेल दिया हुआ है, यहाँ पे आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी का दिया हुआ है, ब्लूटूथ का दिया हुआ है, यूएसबी के बारे में दिया हुआ है, Garuda Linux के सेटिंग मैनेजर के बारे में दिया हुआ है। तो ए टू जेड आपको सब कुछ यहीं पे मिल जाता है, आपको कहीं पे भी जाकर ये चीज़ें देखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देखो कितना अच्छा एक होवर के साथ ये चीज़ मिल जाती है और ऑपरेटिंग सिस्टम काफ़ी अट्रैक्टिव ये बनाता है। जैसे यहाँ पे गेम garuda वेलकम और ये सारी चीज़ें, अगर garuda वेलकम पे आप आ जाते हो तो फिर से आपको एक एक्टिविटी विजार्ड मिल जाता है जहाँ से आप सारा काम कर सकते हो। लाइक गेमिंग कंसोल क्या है आप यहाँ से चेक करना चाहते हो, सिस्टम क्लीनर आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो, सॉफ्टवेयर रिमूवल के लिए आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो, पार्टीशन वगैरह भी यहीं से आप बना सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर मैनेज करना वगैरह ये सारी चीज़ें बता देता हूँ। जैसे कोई भी सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करना है तो आपको कमांड और इसके बारे में ज़्यादा सोचना नहीं है। Add and remove software package पे आपको आ जाना है। जैसे यहाँ पे सारे सॉफ्टवेयर या पैकेज की लिस्ट मिल जाएगी आपको। स्टार्टिंग में ही मैंने बताया है काफ़ी ग्राफिकल बेस्ड इन्वायरमेंट है। जैसे डब्ल्यू एल सी यहाँ पे, सॉरी वी एल सी यहाँ पे इंस्टॉल है और यहाँ पे ऑर्डिनो के बारे में देखो three three sorry thirty nine M B का है। तो इंस्टॉलेशन पे मैंने यहाँ पे लगा दिया है, यहाँ पे इंस्टॉलेशन में ये लग जाएगा और अप्लाई कर देंगे, यहाँ से आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। थोड़ा सा ये टाइम लेगा। ऑर्डिनो डॉक ऑफिस ये सारी चीज़ें दिया हुआ है, जो भी इसके साथ आप करना चाहते हैं वो सब सेलेक्ट कर लो और यहाँ से आप चूज कर लो। चूज करने के बाद नेक्स्ट कर देंगे यहाँ पे और आपका इंस्टॉलेशन यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पे पासवर्ड पूछेगा तो आपको पासवर्ड अपना दे देना है और एंटर कर देना है। पासवर्ड एंटर करने के बाद सॉरी यहाँ पे पासवर्ड जो होगा उसको देना है और एंटर कर देना है। पासवर्ड अभी यहाँ पे कुछ गलत बताने लगा। अगर पासवर्ड आपका सही हो जाएगा तो तुरंत ये इंस्टॉलेशन में आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे इंस्टॉलेशन कितना जल्दी है और स्पीड वगैरह भी यहाँ पे आपको अच्छी खासी मिल जाती है, है ना। फायरफॉक्स ब्राउज़र भी यहाँ पे ये डाउनलोड कर रहा है और ये सारी चीज़ें हैं। Okay, browse the world wide web, okay, तो ये भी इंस्टॉल कर सकते हो। ब्राउज़र यहाँ पे दिया हुआ है, डेफिनेटली मैं इसको भी इंस्टॉल करना चाहता हूँ तो यहाँ से सेलेक्ट कर दूंगा और अप्लाई कर दूंगा। ये भी आपका यहाँ से इंस्टॉलेशन में लग जाएगा। तो इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके के ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर आप एप्लीकेशंस को मैनेज कर सकते हो और आसानी से सबको इंस्टॉल कर सकते हो। अब आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है यहाँ पे कि कमांड से हमें कौन सा सॉफ्टवेयर कैसे इंस्टॉल करना है वो सारी चीज़ें। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कोई भी सॉफ्टवेयर पैकेज आपको ओपन करना है, अगर डिजायर्ड ऑपरेट एप्लीकेशंस को आप यूज़ करते हो तो उसको कैसे करना है वो भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ओके, तो काफ़ी अट्रैक्टिव यार मेरे को लगा ये सारी चीज़ें, और आप लोगों को कैसा लगा ये कमेंट करके बताना मेरे को। और यार इस वीडियो का मैं लाइक एम क्या आप लोगों को दूं, कम से कम जितने लोग व्यू करो उतनी लाइक्स ज़रूर कर देना। और देखते हैं व्यू के अकॉर्डिंग लाइक्स मिलता है या नहीं, क्योंकि इतनी मेहनत और इतना हार्डवर्क आप लोगों को डिफरेंट डिफरेंट तरीके की चीज़ें ढूंढ के लाकर देना होता है, और इतना तो बनता ही है कि लाइक यहाँ पे बनता ही है। लाइक करके कमेंट कर देंगे और बताएंगे ऑपरेटिंग सिस्टम कैसा लगा। तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन अभी हमारा चल रहा है, थोड़ा सा टाइम देते हैं। जब आप इंस्टॉलेशन लगाएंगे तो कुछ फाइल्स वगैरह की परमिशन पूछेगा, डेफिनेटली आप इन सब चीज़ों को अप्लाई कर देंगे क्योंकि ये डिपेंडेंसी पैकेजेज होते हैं। और यहाँ पे काफ़ी शायद 1.2 जीबी का पैकेज ये डाउनलोड करने लगा या ऐसा कुछ मेरे को दिखा था अभी अचानक, मैंने ध्यान नहीं दिया। बट देखो यहाँ पे आपको बता देगा कितना जीबी का पैकेज है और क्या है। तो चलिए कोई बात नहीं, आप इंस्टॉल हो जाने देते हैं, हमें ज़रूरत है ऑर्डिनो वगैरह प्रोग्रामिंग वगैरह जल्दी आप लोगों के लिए मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। तो शायद मैं देखूंगा अगर ये काफ़ी ऑप्टिमाइज्ड रहा, काफ़ी इम्प्रूव्ड रहा तो सारी चीज़ें करेंगे। वैसे अगर कंसोल की बात करी जाए तो मैंने पूरा का पूरा इसको यूज़ किया और अभी कोडिंग वगैरह के लिए पाइथन वगैरह का कोई भी ये चीज़ मैंने नहीं देखा हुआ है, बट आप लोगों को जो मैंने यूज़ किया उसके भी आप पे एक्सपीरियंस शेयर कर सकता हूँ कि काफ़ी attractive powerful operating system. So guys सही मैंने यहाँ पे बोला था ना कि 1.2 जीबी के आसपास मेरे को दिखा था, तो डेफिनेटली इतने सारे पैकेज डाउनलोड करा है फायरफॉक्स के लिए, पाइथन प्रोग्रामिंग के लिए, पाइथन के साथ आपको ऑर्डिनो के लिए, ये सारे ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जो ये फाइल्स वगैरह हैं ये इंस्टॉल करके रख देगा। अगर आप इसको इंस्टॉल कंटिन्यू करना चाहते हैं तो कंटिन्यू कर देंगे, अगर आप कैंसिल करना चाहते हो तो डेफिनेटली यहाँ पे कैंसिल ऑप्शन है, कैंसिल भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं, यहाँ पे आप कर देंगे। चलो इसको मैं बाद में डाउनलोड कर लूँगा। वैसे डिसेबलिंग पैकेज यहाँ पे हो जाता है और यहाँ पे ट्रांजैक्शन कैंसिल दिखा रहा है। ओके, तो मैं इसको डेफिनेटली कैंसिल करना चाहता हूँ, इसको डाउनलोड करने में टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। इंस्टॉलेशन आपको बता ही दिया कैसे यूज़ करना है। मैं बैक आ जाता हूँ और यहाँ पे देखो फायरफॉक्स का 225 एमबी का सॉफ्टवेयर है, इसको भी यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट तरीके के यहाँ पे फोटो वीडियोज़ एडिटिंग के लिए सब कुछ दिया हुआ, टेलीग्राम वगैरह यहाँ पे डिफॉल्ट मिल जाता है, सिग्नल एप्लीकेशन भी इसके अंदर आप यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप देखो यहाँ पे तो रिमूव करने के लिए पैकेज यहीं पे दे दिया हुआ है। मल्टीमीडिया के लिए यहाँ पे ब्लेंडर ऑपरेटिंग सिस्टम एनिमेशन वगैरह बनाने के लिए ओपन सोर्स है, यहाँ पे दे दिया गया है जिसका आप यूज़ कर सकते हो। प्रोडक्टिविटी के लिए यहाँ पे दिया हुआ डिफरेंट डिफरेंट तरीके का operating system, Adobe Adobe Reader and देख रहे हो यहाँ पे बेल्सा वगैरह सब कुछ यहाँ पे फ्री में मिल जाता है। न्यूज़ और कम्युनिकेशन के लिए यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। गेम के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरीके के यहाँ पे देखो गेम मिल जाते हैं, सॉलिटर वगैरह का गेम मिल जाता है। और इसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट, ओहो आप देख सकते हो यहाँ पे कितने अच्छे अच्छे गेम यहाँ पे बाय डिफॉल्ट दिया हुआ है, है ना। बैटल ऑफ वेस्ट नॉर्थ कुछ दिया हुआ है, ब्लैक बॉक्स दिया हुआ है, आ, अच्छा गेमिंग कंसोल है यहाँ पे, और एमुलेटर भी इसके साथ मिल जाते हैं। यूटिलिटी वगैरह में आप देखोगे तो यूटिलिटी सारी मिल जाती है, कैलकुलेटर्स वगैरह से रिलेटेड डेवलपमेंट में आप देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट तरीके के डेवलपमेंट एप्लीकेशंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। ऑर्डिनो से लेके पाइथन से लेके हर चीज़ यहाँ पे मिल जाता है आपको, बहुत आसानी से आप इसका यूज़ कर सकते हो अपने डेवलपमेंट के लिए। आप देख रहे हो ना पाइथन का यहाँ पे पूरा का पूरा एप्लीकेशन दिया हुआ है जिसको यूज़ कर सकते हैं। तो आपको सारी चीज़ें मैंने बता ही दिया कैसे यूज़ करना है। तो फिलहाल मैं इसको करता हूँ क्लोज़, और गेमिंग कंसोल वगैरह का सेटिंग करना है तो यहाँ से आप आ सकते हो और ये सारी चीज़ें। तो फिलहाल इंस्टॉलेशन सब कुछ डन हो गया है तो मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ, इसको भी क्लोज़ कर देता हूँ। इसके बाद मैं आ जाता हूँ टर्मिनल पे। टर्मिनल पे आने से पहले मैं यहाँ पे फाइल वगैरह के बारे में दिखा दूँ। डॉल्फिन फाइल सिस्टम यहाँ पे सपोर्ट किया जा रहा है, जिसके थ्रू आप देखो ये, ये थोड़ा सा एनिमेशन काफ़ी अच्छा मेरे को लगा कि हर जगह पे एक प्रॉपर एनिमेशन दिया हुआ है ना। डेस्कटॉप ये है और डेस्कटॉप पे सिंगल क्लिक पे ये सारी चीज़ें ओपन हो जा रही हैं। डेस्कटॉप के अंदर आपका क्या क्या है, डाउनलोड में क्या क्या है, है ना, ये सब कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। पिक्चर, म्यूजिक, गैलरी, ट्रैश सब कुछ यहाँ पे मिल जाता है। ऑडियो, वीडियो जो कुछ भी आप सेव करते हो अकॉर्डिंग टू विंडोज़, ये पूरा का पूरा operating system as a Windows की तरह मेरे को लगा। ओके, तो फिलहाल मैं इसको करता हूँ क्लोज़। यहाँ से क्लोज़ करने के बाद मैं आप लोगों को टर्मिनल ओपन करके दिखा देता हूँ और मैं यहाँ से डेस्कटॉप पे ओपन कर लेता हूँ। डेस्कटॉप डेस्कटॉप पे आ जाने का मतलब ये होता है कि मैं आपको जो भी कमांड्स एग्जीक्यूट करूँगा देखता हूँ काली Linux या Linux ऑपरेटिंग सिस्टम से क्या डिफरेंट कमांड या ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे यूज़ होता है या जो भी चीज़ें होती है। तो मैं डेस्कटॉप पर यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से एक टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ। टर्मिनल काफ़ी अट्रैक्टिव लगा मेरे को और इसके थ्रू मैं कंप्लीट इसको यूज़ करना बता देता हूँ। ग्राफिकली सब कुछ तो यहाँ पे मैनेज कर ही सकते हो, कमांड से आप क्या क्या यहाँ पे कर सकते हो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दे रहा हूँ। अच्छा, कंट्रोल शिफ्ट प्लस बटन से इसके अंदर भी टर्मिनल को आप जूम कर सकते हो। आप देख रहे हो यहाँ पे जूम हो जाता है और ये डॉलर साइन से लॉगिन। अगर आप रूट से लॉगिन करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप रूट से लॉगिन कर सकते हो। रूट से लॉगिन करने के लिए आपको सिंपल यहाँ पे S U D O sudo space hyphen I या एस यू लिखना पड़ेगा, एस यू, और एंटर कर देंगे। जो भी आपका रूट पासवर्ड होगा वो एंटर करेंगे और डेफिनेटली यहाँ पे आप रूट से लॉगिन कर पाओगे। ओके, तो रूट का यहाँ पे पूरा का पूरा एक्सेस आपको मिल जाएगा। ओके, अब यहाँ पे अगर आप चेक करते हो सी डी स्पेस डेस्कटॉप, तो ये डेस्कटॉप पे आप आ जाओगे और डेस्कटॉप के ऊपर एक फोल्डर बनाना है तो एम के डी I R, और मैं यहाँ पे एक डायरेक्टरी क्रिएट कर देता हूँ, डी I R से एंटर कर दिया तो ये डायरेक्टरी क्रिएट कर देगा। लेकिन यहाँ पे आप डायरेक्टरी की डिटेल देख सकते हो। ओ, डायरेक्टरी के अंदर मैं आ गया, डेस्कटॉप पे मैं आ जाता हूँ, ये डायरेक्टरी है। ओके, इस डायरेक्टरी को डिलीट करना है या जो कुछ भी है तो R M D I R space यहाँ पे डी I R A और एंटर कर देंगे, डिलीट हो जाएगा। सब कुछ आपको Linux की तरह यूज़ करने को मिल जाता है। ओके, और ये सारी चीज़ें। इसके अलावा अगर आपको यहाँ पे एक फ़ाइल क्रिएट करना है तो टच कमांड का यूज करते हो और जो भी फाइल नेम से आप क्रिएट करना चाहते हो फाइल क्रिएट कर दोगे और उस फाइल को डिलीट करना है तो आर एम स्पेस फाइल और एंटर कर देंगे, फाइल डिलीट हो जाएगी। तो ये आपका फाइल फोल्डर का तो सेम प्रोसेस रहा, कोई दिक्कत नहीं है। M K D I R space D I R one space D I R two, एक बार में एक से ज़्यादा डायरेक्टरी आप एक साथ क्रिएट कर सकते हो और इसको मैनेज कर सकते हो। इसके अलावा दोनों डायरेक्टरी को डिलीट करना है तो R M D I R space आप यहाँ पे स्टार लगा सकते हो, एंटर कर सकते हो, ये कंप्लीट आपको डिलीट करके दे देगा। Sorry, R M D I R है और स्टार, क्योंकि मेरे को पता नहीं किस किस नाम से डायरेक्टरी है लोकेशन पे, तो मैं इसको एंड कर देता हूँ। तो देखो कंप्लीटली डिलीट कर देगा। फिर से आप वही सेम कमांड एग्जीक्यूट करके आप दोनों डायरेक्टरी क्रिएट कर सकते हो। टच कमांड का यूज करके आप फाइल क्रिएट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे टच फाइल भी क्रिएट कर दिया, तो हमारे पास फाइल और डायरेक्टरी हो जाती है। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे दिखाऊँ पी डब्ल्यू डी से पाथ हमें मिल जाता है कि प्रेजेंट टाइम में मैं होम गेस्ट के डेस्कटॉप पर हूँ और यहाँ पे मैं सारा काम कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे एल एस स्पेस लिख कर बताऊँ तो डेस्कटॉप पर जितनी भी डायरेक्टरीज हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती हैं। तो पहला यहाँ पे डी I R one है, डी I R to है और फाइल है। आप यहाँ पे देखो ये सारी चीज़ें दिया हुआ है। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे L S space hyphen L लिख कर एंटर करता हूँ तो परमिशन के साथ आपको मिल जाता है। और डिफ़ॉल्ट परमिशन जो हमारे यहाँ पे दिया हुआ है ये डी और फाइल के पास हाइफन दिया हुआ है, मतलब एज it is आपको Linux Operating System का एनवायरनमेंट मिल जाता है अगर आप डेबियन यूज़ करते हैं, काली Linux यूज़ करते हैं। और इसके अलावा अगर आप Red Hat enterprise Linux operating system पे काम किए हैं तो इस ऑपरेटिंग सिस्टम पे जरा सा भी आपको सीखने की ज़रूरत नहीं है, ए टू जेड ये उससे भी आसान आपको लगेगा। ओके, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती हैं। चलो थोड़ा सा और एडवांस लेवल पे इसके बारे में बात करते हैं। मैंने आपको अभी यहाँ पे परमिशन और इन सारी चीज़ों के बारे में बताया, दिखाया। अब थोड़ा सा और यहाँ पे अट्रैक्टिव वे से मैं आपको चीज़ें दिखा रहा हूँ। जैसे परमिशन यहाँ पे जो दिया हुआ है, आप देखो डी आई आर, और डी आई आर की जो परमिशन है ये पहली बात तो डायरेक्टरी है, डी मतलब डायरेक्टरी होता है, और पहला जो होता है आर डब्ल्यू एक्स, ये रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन है। ओके, और इसके अलावा यूजर के अलावा ग्रुप पर जो परमिशन है रीड और, अ, रीड और एस यहाँ पे दिया हुआ है ना। एस का मतलब क्या होता है I don't know, इसके अंदर एस क्यों दिया हुआ है ये, और एस मतलब शायद कुछ दिया हो एग्जीक्यूटिबल के लिए, यहाँ पे एक्स तो दिया हुआ है, रीड के लिए आर दिया हुआ है, आर डब्ल्यू एक्स के साथ एस भी यहाँ पे दिया हुआ है। इसके बारे में कमेंट पिन कर, पिन कर दूंगा, इसके बारे में रिसर्च करके, ओके, कि इसका मतलब क्या दिया हुआ है। ओके, तो ये सारी चीज़ें शायद सोर्स के लिए दिया होगा या जो कुछ भी है। इसके अलावा अब मैं एंटर करता हूँ और यहाँ पे L S space hyphen L D directory के बारे में सिर्फ इन्फॉर्मेशन ये हमें बता देगा। Okay, L S space hyphen A अगर लिख कर एंटर करता हूँ तो उस लोकेशन पर जितनी हिडन फाइल है वो सब भी यहाँ पे बता देता है। L S space hyphen A L L करके एंटर करता हूँ तो परमिशन के साथ हिडन फाइल भी यहाँ पे मिल जाती है। अगर कोई फाइल हिडन है उस लोकेशन पे तो सब भी मिल जाता है। क्लियर करके मैं स्क्रीन क्लियर कर सकता हूँ और ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाती हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे देखो, आ, ओके, तो आपने परमिशन भी देख लिया। परमिशन किसी भी डायरेक्टरी का चेंज करना है, जैसे L S space hyphen L से मैं चेक करूं तो डी I R पर जो परमिशन है अभी आ, सभी को रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन नहीं है, तो यहाँ पर आपको मिल जाता है डी I R और ये सारी चीज़ों के बारे में। अच्छा, इसके आगे अगर हम बात करें परमिशन चेंज करने की तो सी एच मोड स्पेस हम सब लोगों को पता है परमिशन कैसे सेट करी जाती है Linux के अंदर, तो मैं यहाँ पे परमिशन को डिटेल नहीं कर रहा हूँ, बट यहाँ पे जैसे कंप्लीट परमिशन देना है तो सेवन हमारा होता है यूज़र की परमिशन और ग्रुप के लिए सेवन और अदर्स के लिए भी सेवन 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 दे दिया, मतलब यूज़र ग्रुप एंड कंप्यूटर के लिए कंप्लीट परमिशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर इसका एक डिफ़ॉल्ट वर्जन मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाऊं परमिशन को थोड़ा सा अगर समझाने के लिए, तो आप यहाँ पे देख लो कैसे ये चीज़ करी जाएगी। ओके, तो मैं यहाँ से एक फ़ाइल या जो भी चीज़ें ओपन कर लेता हूँ, फाइल एडिटर। जैसे फाइल एडिटर यूज़ करने के लिए मैं यहाँ पे जी एडिट यूज़ कर लेता हूँ, एंटर करता हूँ। अच्छा, जी एडिट यहाँ पे फाउंड नहीं कर रहा, जी एडिटर यहाँ पे यूज़ नहीं होता है। विम यूज़ होता है, विम भी यहाँ पे नहीं फाउंड कर रहा है। यानी इन सब चीज़ों में काफ़ी इंटरेस्टिंग आगे वीडियोस होने वाली हैं, तो इन सब चीज़ों को मैं मैनेज करना आप लोगों को बताऊंगा।
तो यहाँ पर जो होता है रीड मतलब होता है, आपको पता होना चाहिए, रीड मतलब आर मतलब रीड की परमिशन, डब्ल्यू मतलब राइट की परमिशन, एक्स मतलब एग्जीक्यूट की परमिशन। तो यहाँ पर जो पहली परमिशन दिया हुआ है ये तीन डिपार्टमेंट में परमिशन होती है। ये इसका यूजर है, ये इसका ग्रुप है और अदर यूजर्स के बारे में परमिशन यहाँ पे दिया हुआ है। तो जो पहला परमिशन है तीन डिजिट में, ये यूजर के लिए परमिशन है, यानी रूट को जो परमिशन है read write execute full permission है। और यूजर्स जो मतलब ग्रुप को जो परमिशन है आर हाइफन एस की परमिशन है और अदर्स यूजर को रीड और एग्जीक्यूट की परमिशन है। तो इस परमिशन को मैं रीड राइट एग्जीक्यूट तीनों अगर देना चाहूँ तो C H M O D space seven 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 करके मैं यहाँ पे डी I R one कर देता हूँ और एंटर कर देता हूँ। इसके बाद L S space hyphen L करके मैं चेक करूँगा तो आप देखो ये ग्रीन कलर का हो जाता है और read write execute, read write execute और रीड राइट एग्जीक्यूट की परमिशन यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो कंप्लीट यहाँ पे परमिशन हमें देखने को मिल जाता है। इसके अलावा आप अगर एक फ़ाइल क्रिएट करना चाहते हैं जिसके अंदर कोई मैटर भी लिखना चाहते हैं तो कैट कमांड का यूज अदर ऑपरेटिंग सिस्टम में आप यूज करते थे, बट यहाँ पे देखते हैं क्या चीज़ होता है। File dot T X T करना की ज़रूरत नहीं है, वो बाय डिफ़ॉल्ट ले लेगा। और यहाँ पे welcome in channel learn everything about, spelling आप लोग देख लेना, एवरीथिंग अबाउट टेक्नोलॉजी, ओके। तो ये सारी चीज़ें एंटर करता हूँ, कंट्रोल जेड प्रेस करता हूँ, फाइल बन भी जाएगी और सेव भी हो जाएगी। तो यहाँ पे देखो फाइल नाम से एक डायरेक्टरी बनी, इसके अंदर अगर आप ओपन करके चेक करोगे तो अभी सारे मैटर आपको देखने को मिल जाते हैं। रीड करने के लिए कैट स्पेस फाइल का नेम आप दे दोगे तो डेफिनेटली इसको वो कर पाओगे फाइल। और मैंने यहाँ पे जैसे एंटर किया तो ये हमें बता देगा इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, welcome to, ये सारी चीज़ें दिया हुआ है। तो इस तरीके से आप फाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे टॉप लिखते हैं तो टॉप लिखने के बाद आपको कंप्लीट, ये देखो फाइल के अंदर ये फाइल इस तरीके से ओपन हो रहा है। यहाँ पे काफ़ी टाइम ले रहा है क्योंकि मैंने सिर्फ दो जी बी रैम यहाँ पे सपोर्ट में दे रखा है और दो जी बी रैम इसके लिए सफिशियंट नहीं होता है, है ना। बट देखो फिर भी मैं यहाँ पे प्रॉपर काम कर पा रहा हूँ, आप लोगों को सारे चीज़ें बता पा रहा हूँ। टॉप लिख देंगे तो जो भी करंट रनिंग प्रोसेस है उसके बारे में आपको पता चल जाएगा। पीआईडी नंबर यहाँ पे जरूर आप लोगों को पता होना चाहिए। पीआईडी नंबर किसी भी सर्विस का एक आइडेंटिटी नंबर होता है और इस पर, अ, मतलब प्रोसेस आईडी, पीआईडी का मतलब होता है प्रोसेस आईडी और कौन यूजर इसको एक्सेस कर रहा है इस प्रोसेस को, और इसका पीआर क्या है, एनआई क्या है और इसका वीआईआरटी क्या है। पीआर मतलब परमानेंट जो मेमोरी होती है, वर्चुअल मेमोरी होती है, रेसिडेंट मेमोरी होती है, शेयर्स क्या है, सीपीयू यूजेस क्या है, है ना, मेमोरी कितना ये यूज़ कर रहा है, इसका टोटल कमांड क्या ऑपरेट करने का, तो ये चीज़ मिल जाती है। जैसे अगर मैं आ, कोई भी टास्क यहाँ पे ओपन कर देता हूँ, जैसे उसको किल करना है तो किल करने के लिए सिंपल मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, किल स्पेस और इसमें से जो P I D number, for example मैं इस के एक्सेस को बंद करना चाहता हूँ तो इसका P I D number double seven double zero, मैं यहाँ पे double seven double zero add करके एंटर कर दूंगा, ये सर्विस बंद हो जाएगी। फिलहाल मेरे को यहाँ पे सर्विस बंद नहीं करना है। बाकी आपको अगर यहाँ पे और भी चीज़ें मैं कुछ अगर बताऊं तो ए पी टी गेट अपडेट यहाँ पे अगर ऐसा कुछ यूज करते हैं तो ये चीज़ें नहीं मिलती, क्योंकि ग्राफिकली वहाँ पे पूरा का पूरा दिया हुआ है, जिसके थ्रू आप पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर पैकेज मैनेज कर सक-, कर सकते हो। ओके, यूज़र बनाने के लिए दिया हुआ है यूज़र ऐड कमांड, और यूज़र मान लिया यूज़र वन करके मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया तो ये हमारा यूज़र क्रिएट हो जाता है। L S space slash home के अंदर अगर आप आकर चेक करते हो तो आपको ये यूज़र मिल जाएगा। जैसे अभी मैंने यूज़र वन बनाया तो यूज़र वन की यहाँ पे डिटेल तो नहीं आ रही है, बट यहाँ पे यूज़र बन चुका है। अगर बाय डिफ़ॉल्ट इसका लोकेशन चेक करना पड़ेगा, where is where is user one. अगर ये सब भी चीज़ें ऑपरेटिंग सिस्टम में चलती हैं, यूज़र वन एंटर कर दिया तो आपको ये बताएगा उसको ढूंढ के कि वो यूज़र है कहाँ पे, तो यूज़र वन है यहाँ पे। ओके, तो यूज़र वन को लॉगिन करने के लिए S U space U S E R user one enter कर दो और ये यूज़र से देखो आप लॉगिन कर गए यूज़र वन से, और डेस्कटॉप पर हो अभी आप और इस पर डॉलर साइन आ गया है ना। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। एग्जिट करके एक बार मैं एंटर कर देता हूँ तो मेरे को दोबारा से रूट एक्सेस मिल जाता है और उस यूज़र से मैं लॉग आउट हो जाता हूँ। किसी भी यूज़र पे पासवर्ड आपको अप्लाई करना है, थोड़ा सा मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ और फिर आपको दिखाऊँ। L S space sorry password लगाना तो P A W S W D pass W D space U S E R user one enter कर दिया। जो भी पासवर्ड यहाँ पे देना था वो पासवर्ड देकर मैं एंटर कर देता हूँ और आपका सक्सेसफुली ये पासवर्ड बन जाता है। ऐसे यूजर ग्रुप और सारी चीज़ें आप यहाँ पे बना सकते हो। एप्लीकेशन आपको मैनेज करना बता दिया, कमांड से जितने भी टास्क होते हैं वो सारी चीज़ें आपने करना देख लिया। उसके अलावा अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके के एप्लीकेशंस को यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। अगर आप इसके अंदर कोई भी एप्लीकेशन मैनेज करना चाहते हो कमांड से और ये सारी चीज़ें, तो आपको ग्राफिकल इन्वायरमेंट में आ जाना है। वो कमांड से ही सारी चीज़ें यहाँ से मैनेज हो रही हैं, आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ से आपको आ जाना है। और यहाँ पे देखो दिया हुआ ऐड और रिमूव प्रोग्राम, इस पर क्लिक कर लेना है। पार्टीशन वगैरह के लिए बगल में ही ऑप्शन था, ये दे देना है। तो मैं अगर एक बार प्रोग्राम्स में दिखा दूँ कि क्या, जैसे कि मैंने अभी फाइल एडिटर के लिए कुछ वो लिया हुआ था और जो कुछ भी है, तो यूटिलिटी में हमें डिफरेंट डिफरेंट तरीके के ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे कैलकुलेटर के लिए यहाँ पे दिया हुआ है, आर्क के लिए दिया हुआ है, केट के लिए दिया हुआ है, एडवांस टेक्स्ट एडिटर दिया हुआ है। तो ये हम यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे। के ए टी ई, अच्छा के ए टी ई करके यहाँ पे एडिटर दिया हुआ है। ओके, तो क्या के ए टी ई के अंदर हम लोग काम कर सकते हैं? तो के ए टी ई के अंदर काम करने के लिए हमें यहाँ पे मैसेज लिखना पड़ेगा। मैं अगर यहाँ पे के ए टी देखो यहाँ पे दिया हुआ है के ए टी ई और एंटर कर दिया। के ए टी फाइल एडिटर है और ये इस तरीके से कुछ ओपन होने की कोशिश कर रहा है। देखते हैं क्या फाइल करता है। ये कुछ फाइंड कर रहा है डायरेक्टरी वगैरह, बट बट यहाँ पे अभी इसको कुछ मिलेगा नहीं। तो के एडिटर यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ओपन कर देता है एक ब्लैंक फाइल। अगर आपको कोई पर्टिकुलर फाइल जैसे फाइल वन को रीड करना है तो आपको यहीं पे के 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 A T E K A T E space file और आपको एंटर कर देना है। तो क्या आप इस फाइल को ओपन कर पा रहे हो? एक बार मैं थोड़ा सा यहाँ पे टाइम देता हूँ, वेट करता हूँ, देखता हूँ ये फाइल यहाँ पे ओपन हो रही है कि नहीं हो रही है, एंड then आगे डिस्कस करते हैं।
सो गाइस आप देख सकते हो ये फाइल ओपन हो गया। इसके अंदर जो भी चेंजेस करना आप यहाँ से चेंजेस कर सकते हो और इसको यहाँ पे रिकवर डेटा और सेव भी कर सकते हो, ये सारी चीज़ें। अच्छा, रिकवर डेटा से याद है इसका स्नैपशॉट भी आप ले सकते हो ताकि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम अगर करप्ट हो जाता है तो उसको भी आप क्या कर सकते हो, यहाँ से मैनेज कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे सेव नहीं कर रहा हूँ, इसको डिस्कनेक्ट कर देता हूँ और फिर यहाँ से देखता हूँ कि ये दोबारा से अपने टर्मिनल पे एक्सेस होता है कि नहीं। फिर से टर्मिनल पे हम आ गए, ये नया टर्मिनल ओपन करना है, कंट्रोल शिफ्ट एन से न्यू टर्मिनल ओपन हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट टी से आपका एक और टर्मिनल के अंदर टर्मिनल ओपन हो जाएगा। सिंपल Linux की ही सारी चीज़ें यहाँ पे मैनेज हो रही हैं, Linux के भी आप पे ये काम कर रहा है। ओके, फिर से चलते हैं हम यहाँ पे जो डेवलपमेंट का पार्ट था और यहाँ से देखते हैं कि ये हमारा सॉफ्टवेयर वगैरह आपको देखने को मिलेगा, कौन सा फाइल मैनेजर यूज हो रहा है, फाइल सिस्टम के लिए क्या यूज हो रहा है, सॉफ्टवेयर टोकन वगैरह क्या है, about X F S C desktop environment को और बेटर बनाने के लिए एक्स एफ सी ई का यूज़ कर सकते हैं, है ना। अलर्ट इन माइंड के लिए हो सकता है, डेवलपमेंट के लिए आप अगर आप जाना चाहते हो तो यहाँ पे बहुत सारे टूल दिया हुआ है। तो अगर मैं यहाँ पे कम्युनिकेशन और इसके बारे में, अच्छा एजुकेशन एंड साइंस में आपको क्या क्या देखने को मिल जाता है, तो डिफरेंट डिफरेंट तरीके के एप्लीकेशन इसमें भी एजुकेशन एंड साइंस के लिए मिल जाते हैं। तो फिलहाल मैं चलता हूँ कम्युनिकेशन एंड न्यूज़ पर। कम्युनिकेशन एंड न्यूज़ के अंदर आपको मिल जाता है न्यूज़ रीडिंग के लिए एंड डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टास्क मिल जाते हैं, देखिए यहाँ पे दिया हुआ। ओके, और अ, देखो यहाँ पे न्यूज़ फीड वगैरह अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, डेली बेसिस पे क्या अपडेट चल रहे हैं उनको अप्लाई करना चाहते हो तो न्यूज़ फीड यहाँ पे दिया हुआ है। इसका यहाँ पे आर के गेटर कुछ करके दिया हुआ है, एग्रीगेटर, और इस एग्रीगेटर का यूज़ कर सकते हो आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके के न्यूज़ फीड को पढ़ने के लिए। ओके, तो आपको जो भी चाहिए यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल गाइस बस, अ, आपको Garuda Linux हमें बस दिखाना था, मैंने आपको दिखा दिया और कंप्लीट यहाँ पे आपको पता चल गया कि Garuda Linux को यूज़ कैसे करना है। फिलहाल यहीं पे ये सारी चीज़ें होती हैं, आप ब्राउज़र से लेके हर चीज़ यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। इनकेस अगर आप कोई भी एप्लीकेशन आप इसके अंदर इंस्टॉल करना चाहते हो, आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है और कोई भी रिलेटेड डाउट होता है इस टॉपिक से, तो डेफिनेटली आप कमेंट कर पिन कर देना, मैं आपको बता दूंगा कि उससे रिलेटेड क्या है, वहीं पे आपको आंसर मिल जाएगा। इसके अलावा एक चीज़ और मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो विजिट करके देख सकते हैं। हमारा चैनल जो है यहाँ पे Shesh Chauhan IT trainer Google में सर्च कर लेंगे, यूट्यूब में सर्च कर लेंगे, आपको मिल जाएगा, जहाँ से आप कंप्लीट, अ, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन सीख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे अगर दिखाऊं तो अपने चैनल पर मैं आ गया यहाँ पे, और चैनल पे यहाँ पे देखो डिफरेंट डिफरेंट तरीके के टास्क आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे आ गया और अब यहाँ पे देखो, अ, सबसे पहले thank you so much to all of you, hundred K plus subscriber हो गए हमारे, वहाँ फैमिली काफ़ी बड़ी हो गई है। तो अब इस चीज़ को मैं आपको बता दूं कि काफ़ी इंपॉर्टेंट और ऐसे ऐसे अपडेट आप लोगों को प्रोवाइड करने वाला हूं कि आप लोग भी कहोगे कि हाँ अगर आपने ज्वाइन किया है तो आपको कुछ सीखने समझने को मिल रहा है। तो हमारे यहाँ प्लेलिस्ट में आप आ जाओगे, डिफरेंट डिफरेंट तरीके के प्लेलिस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। वीडियो सेक्शन में आने के बाद सबसे लेटेस्ट वीडियोज़ में आप देख सकते हो, है ना, मैंने हर चीज़ बता रखा है। C C N A complete series यहाँ पे मिल जाएगी, जी एन एस पे टॉपिक मिल जाएगा, एंड्रॉयड कैसे यूज़ करते हैं complete tutorial मैंने बना दिया है।
इसके अलावा आपको विंडोज़ टेन का फुल कोर्स मिल जाएगा, है ना। इसके अलावा यहाँ पे अबंतु का फुल कोर्स मिल जाएगा, रेड हैट का फुल कोर्स मिल जाएगा। इसको आप एक बार देख लेना, एडवांस लेवल पे आप garuda को भी चला पाओगे इन लोगों के साथ, चाहे आप रेड हैट को देख लेना चाहे अबंतु को। मैं को, मैं तो उम्मीद करूंगा कि आप अबंतु या रेड हैट में से किसी को भी प्रीफर कर सकते हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर कंप्लीट साढ़े चार घंटे का कोर्स है, आप ए टू जेड सब कुछ सीख सकते हैं। कंप्यूटर नेटवर्किंग यहाँ पे कंप्लीट मैंने दिया हुआ है, ए टू जेड आप लोगों को बहुत अच्छा लगता है ये सारी चीज़ें जब वन वीडियो सीरीज़ में लेकर आता हूँ। बाकी प्लेलिस्ट में जाकर आप C C N A certification, M C S A certification, Python का, वेब डिजाइनिंग का, ब्लॉगिंग का, यूट्यूब का, रेड हैट का, आई ओ टी का, बहुत सारा डिफरेंट लाइव प्रोजेक्ट्स मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है। आप Kali Linux, Parrot Security, GitHub, VMware, हर तरीके का यहाँ पे आप हर, हर चीज़ यूज़ कर सकते हो। तो फिलहाल गाइज वीडियो को मैं यहाँ पे करता हूँ बंद। आप लोगों को पसंद आएगा वीडियो, पसंद आए तो लाइक करेंगे एंड प्लीज़ यार ग्रुप वगैरह में शेयर कर दो आप लोग, सब लोगों को ये वीडियो मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छे टॉपिक के साथ। Thank you so much.